जन्पत संबल के गुन्नोर तहसील परीसर में सपा के पूर्वचातर सवा अध्यक्ष अमित यादव ने फरजी एंकांटर को लेकर वा महिलाओ पर हो रहे उत्पिडन को लेकर किया परदर्शन आपको बताते चलें कि संबल में समाजवादी पार्टी के पूर्वचातर सवा अध्यक्ष अमित यादव ने काफी संख्या में सपा कारे करताओं के साथ गुन्नोर तहसील परीसर में उत्तर प्रदेश में महिलाओ पर हो रहे उत्पिडन को लेकर राज्य सरकार दुआरा ल उत्तर प्रदेश में सभी एंकाउंटर की जाच हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट दुआरा कराई जाए एक जाती विशेश की लोगों की हत्या हो रही है उनका भी संग्यान लिया जाए अगर यह एंकाउंटर फरजी हो तो सभी के परिजनों को एक करोड़ रुपै वा ए नमट के अनकउंटर के साथ साथ आमरदोबे नामक और परवाद मिष्ञ नामक के दौबभी विशक का वी एंकाउंटर के यह है जबकि प्रवाद मिष्ञा पर एक भी न सियर नहीं थी कि मात रुसी दिन का केस लगा कर उसका नकाउंटर कर दिया गया यह थे हमारे छिव प्रशासन करा रहा है उसके खिलाप धर्ना प्रदर्संद था हम ने एज जिन्सवाम गुन्नोर के माधियम से राष्टपदी महोदे से अपील की है कि सभी एनकाउंटरों की हाई कोट या सुप्रिम कोट के सिटिंग जजों से जाच की जाए और जाच में एकर ये दोसी मांग थी और यह मांगें हमने एजिम साब के द्वारा मानिय राष्टपती जी गुदी हैं और उनसे यह कहा कि उत्तर प्रदेश में जो हलात्या बढ़ रही हैं बलातकार बढ़ रहे हैं और पिसानों की जो आत्मत्या हो रही है इन से सम्मधित जो महला प्रद्वाइब ह साथ सबसे दुखत पूर्ड जो हमारे फर्जी एनकांटर रहे हैं और एक जाती विसेस का भी हत्यान लगाता रुत्तर प्रदेश में हो रही है इनके विरुद्दी हमारा धर्दर धरना प्रदेशन रहा है